स्वागत है आपके अपने चैनल Swara Unacademy Classes पर। यहाँ आप सभी लोग जानते हैं कि हम बात करेंगे ANM GNM ADMISSION 2023-24 को लेकर, क्योंकि इसका cut off, official cut off जो रिलीज़ किया गया था उसके बारे में बात करेंगे। आप सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर जो है लिस्ट जारी की गई, पहले 2700 की जारी की गई और फिर उसके बाद जो है जारी की गई 1800 की, और उसके पहले उसकी जारी की गई तेरह सौ उनहत्तर, तेरह सौ उनसठ की, और उसके सापेक्ष जारी की गई 453 की। ऑफिशियल कट ऑफ जारी किया गया। और इससे आप जानते हैं कि जो एएनएम का था, एएनएम के लिए जो कट ऑफ था, ऑफिशियल कट ऑफ है, इतने ही कट ऑफ के ऊपर के लोग सेलेक्ट हुए हैं। तो ये पहले एक लिस्ट आप सभी लोगों ने देखी होगी जिसमें 2700 लोगों को लिस्ट में शामिल किया गया था। फिर उसके बाद क्योंकि सीट्स 1800 ही हैं और वो भी अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से हैं, तो उनका कितना कितना कट ऑफ गया उसके बारे में यहाँ पर बात की गई है। तो यानी अगर आपके मार्क्स जो हैं, अगर आप 20% यानी आशा कार्यकर्त्री और आशा संगिनी के रूप में थे, आपने फॉर्म भरा था, तो उनका न्यूनतम कट ऑफ ये गया है। यानी अगर आप अनरिजर्व्स हैं तो आप देख सकते हैं अनरिजर्व्स में जो आशा संगिनी और कार्यकर्ती हैं, तो अनरिजर्व्स में आप देखेंगे इसमें कि चौंसठ दशमलव सात सात गया है, ई डब्ल्यू एस का बावन गया है, ओ बी सी का 60 गया है, एस सी का अट्ठावन गया है और एस टी का बावन गया है। तो ये आशा कार्यकर्त्री की थी जो 20% पोस्ट थी। इसी तरीके से जो 80% जो बाकी महिलाएं बची, जो 20% आशा वाली थी, आशा की कैटेगरी में आ रही थी, उनमें अलग-अलग कैटेगरी की। अब जो ओपन सीट्स थी महिलाओं के लिए, उनकी आप कट ऑफ यहाँ पर देख सकते हैं। तो उनमें कट ऑफ में अनरिजर्व्स में आप देखेंगे छियासी दशमलव छः, ई डब्ल्यू एस में बयासी, ओ बी सी में चौरासी और एस सी में बयासी दशमलव आठ आठ तीन। तो ये एस सी का भी कट ऑफ जो है आपका ई डब्ल्यू एस से ज़्यादा गया है, यानी एस सी कैंडिडेट के मार्क्स ज़्यादा हुए। E W S unreserved candidate का जो ई डब्ल्यू एस वाला सेक्शन होता है उसका कट ऑफ कम रहा एस सी से। और यहाँ पर एस टी की आप देख सकते हैं 79.6 रहा, तो यानी कट ऑफ काफ़ी ऊपर रहा। फिर उसके बाद स्वतंत्रता संग्राम सेनानी में आप कट ऑफ अलग-अलग देख सकते हैं। इसी तरीके से ये तीन कैटेगरीज में डिवाइड था। तो ये ऑफिशियल कट ऑफ है, इससे कम अगर किसी का है एवरेज आता है तो उसका सिलेक्शन नहीं हुआ। यानी उसका क्यों नहीं हुआ, क्योंकि उसका कट ऑफ से कम मार्क्स है, इसलिए उसे शामिल नहीं किया गया। ही कट ऑफ आप अब देख सकते हैं जो है जीएनएम के लिए। तो जीएनएम में आप सभी लोग जानते हैं कि जीएनएम में जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं 453 लोग हैं, यही टोटल सीट्स हैं। लेकिन इसके पहले जो लिस्ट आई थी वो 1359 लोगों की आई थी, इससे जो है 453 लोगों को जो है शामिल किया गया। तो यहाँ सबसे पहले आप सभी लोग जानते हैं कि 10% इसमें पुरुष श्रेणी के लिए जो है डिसाइडेड था। तो जो पुरुष श्रेणी में जो 10 परसेंट सीट्स थी, 10 परसेंट का मतलब है चार सौ साढ़े यानी करीब 45 सीट्स की अगर हम बात करें, उस पर जो सिलेक्शन हुआ उसमें देखिए 91.1 गया अनरिजर्व का, 88.4 गया ई डब्ल्यू एस का, ओ बी सी का 89 गया और एस सी का 87 गया और यहाँ पर एस टी का नॉट अवेलेबल कैंडिडेट रहा। इसी तरीके से जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं पंद्रह प्रतिशत एन एम की जो एन एम कर रखे थे और फिर वो उन्होंने जे एन एम के लिए अप्लाई किया था, तो उनके लिए जो यहाँ पर कट ऑफ है वो ये कट ऑफ रहा। तो उसमें एस एस सी और एस टी का कैंडिडेट ही अवेलेबल नहीं रहा और यहाँ पर कोई भी नहीं मिला और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी का भी कैंडिडेट यहाँ पर कोई नहीं मिला। अब देखिए पंद्रह प्रतिशत ये हो गए। अब देख लीजिए दोनों चीज़ों को हम समझा देते हैं कि अलग-अलग क्या उसका मतलब क्या है। तो आप देखिए यहाँ पर पंद्रह प्रतिशत ये हो गए और दस प्रतिशत पुरुष हो गए, ये वाले हो गए। इन दोनों को जब मिलाएंगे तो कितना हो गया, पच्चीस प्रतिशत हो गया। तो यानी हंड्रेड सीटें थी, हंड्रेड परसेंट सीटें थी तो उसका पच्चीस परसेंट माइनस कर दीजिए। अब ये जो सीटें थी पचहत्तर परसेंट, ये ओपन सीट्स हो गई, ये पचहत्तर परसेंट ओपन सीट्स हो गई, ओपन महिलाओं के लिए हो गई। तो इसमें देखिए एटी नाइन गया, जो अगर आप ओपन में थे तो ये ओपन सीट्स के लिए यहाँ पर था, पुरुष का अलग हो गया और एन एम वालों का अलग हो गया। फिर उसके बाद अनरिजर्व सीट्स यानी ओपन सीट्स जो बाकी पचहत्तर परसेंट की जिसके पास अलग से कोई रिजर्वेशन नहीं था, उनके लिए यहाँ पर eighty nine point eight six seven था। और इसी तरीके से आप देख सकते हैं eighty six point one seven one seven और ये cut off eighty six, eighty eight, eighty six, ये कट ऑफ सभी आ, महिलाओं का जो पहली आ, श्रेणी में थी, यानी पचहत्तर परसेंट महिला अभ्यर्थी के लिए जो रिजर्व सीट थी, केवल महिला सीट्स थी, उनमें ये गए। आप यहाँ पर आ, देख सकते हैं जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे उनके लिए कट ऑफ यहाँ पर गया, ई डब्ल्यू एस का कोई कैंडिडेट नहीं मिला। और यही वही सेम चीज़ यहाँ दिव्यांग पुरुषों में बात की गई तो केवल ओ बी सी में कैंडिडेट मिला, बाकी किसी में कैंडिडेट अवेलेबल नहीं रहे। फिर उसके बाद पचहत्तर परसेंट महिलाएं दिव्यांग वाले में जाएंगे तो यहाँ पर एस सी और एस टी का कैंडिडेट नहीं है, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस का अलग अलग कट ऑफ आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये कट ऑफ था, ये ऑफिशियल कट ऑफ है। अगर आपका इस कट ऑफ से कम है तभी आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। फिलहाल वेटिंग लिस्ट आएगी, उसका आप वेट करिए, इससे कम भी कट ऑफ जा सकता है, थोड़ा सा कट ऑफ में परिवर्तन जरूर होगा लेकिन वो बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं होने वाला है। तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।